मौनसून में मोच मस्ती करना एक परिवार को महंगा पड़ गया। छुटिया मनाने गए इस परिवार की खुश्यां पल भर में मातम में बदल गई। दरसल सोशल मीडिया पर दिल दिहला देने वाली खटना का वीडियो वाइरल हुआ है। जिसमें परिवार के सभी लोग प पहाडों में भूसी डेम की पीछे इस्तित जरने का आनंद ले रहे थे। तब ही अच्वानक पानी का बहाव तेज हो गया। पानी का बहाव तेज होता देखिन सभी लोगों ने एक दूसरे को कस कर थाम लिया। लेकिन कुदरत को तो कुछ और ही मनजूर था। कुछ दे जरनकारी के मुताबिक इनमें से पांच लोगों की मौत हो गई है जिनमें एक महिला और चार बच्चे शामिल है। मरने वालों में चार साल का एक बच्चा भी शामिल है जबकि चार लोगों को बचा लिया गया है। द्रसल पूरे के सायद नगर में रह रहे अंसारी दिनों दुखों का पहार तूट पड़ा। लोनवाला सिटे पुलिस के मुताबिक इस परिवार के 17 लोग शादी सभारों के बाद छुटिया मनाने लोनवाला गए थे। इस दोरान सभी लोग भूसी बांध के पीछे ज़रने पर गए और वहां सभी परिवार के लोग एक पानी का फिलो इतनी तेजी से बढ़ सकता है। जब अचानक पानी की रफतार तेज होने लगी तो सभी लोगों ने एक पत्थर पर एक दूसरे को पकड़ कर बचने की कोशिश की। लेकिन पानी की ताकत के सामने वह टिक नहीं सके और बारी बारी से फिसल कर बहने मगर चार बच्चे समेट पांच लोगों की उसी बहते पानी में डूप कर मौत हो गई। पुलिस के मताबिक मिर्तकों की पहचान शायसता लियाकत, अमीमा आदिल, अदुनान सबाहत, मारिया अकील और उमेरा आदिल अलसारी की रूप में हुई है। फिलाल इस घटना के परिशासन भी जा गया और कलेक्टर ने खुद घटना स्थल का मौईना किया है। परियाटकों से खुद का ध्यान रखने और परिवार की जान जोखी में ना डालने की अपील भी की है। वहीं इस घटना के बाद महरास्ट के पूरे में जिला परिशासन ने मानसून सीजन के दौरान परियाटकों के सुरक्षा के लिए एहम फैसला लिया है। मावल तहसील में भूसी बांध और पवना बांध छेत्र सहित कई लोग प्रिये पिकनिक जगों पर 2 जुलाई से 31 जुलाई तक लोगों के जाने पर रोक लगाती है। इस घटना को लेकर आपकी क्या राए हैं और क्या आपने यह वीडियो देखा है और अगर देखा है तो आपको इस वीडियो से क्या सीख मिलती है आपनी राए जरूर देजिए। बाकि चैनल पर पहली बार आए हैं तो ग्लोबल बांडरी को सब्सक्राइब कर लीजे और अगर यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो पेच को follow कर लेजिए